एक भाई ने सवाल किया कि जो Oil paint होता है उसके ऊपर हम पीयू ग्लोसी कर सकते हैं क्या? पी देखिए पीयू को समझिए कि पीयू को हमें किस सरफेस पे कर सकते हैं। पीयू की क्वालिटी में से है कि उसका जो सरफेस होता है वो बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए। उसकी वजह से हम उसके ऊपर M D F, H D M R या वीनियर के वीनियर लगाते हैं। अगर प्लाई पे हमें करना होता है तो उसके लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, हमें उसके ऊपर पट्टी करनी पड़ती है, दो दो तीन तीन पुट्टी करनी पड़ती है। उसके बाद भी फिर हमें एन सी पुट्टी भी करनी पड़ सकती है ताकि वो बिल्कुल स्मूथ और चिकना हो जाए, अगर हम M D F, H D M R या वीनियर नहीं लगा रहे हैं तो। दूसरा ये कि पी यू जो होता है, ये polyurethane, ये होता है हार्डनर बेस। हार्डनर जब जब हम किसी चीज़ में हार्डनर पड़ता है वो बहुत जल्दी ड्राई होता है और जहाँ पर उसे डालते हैं वो अपनी बाउंडिंग इतनी फास्ट और इतनी फास्ट भी बनाता है और इतनी प्रॉपर बनाता है, इतनी मजबूत बनाता है कि उसके नीचे जो पेंट होगा या जो भी उसका बेस होगा वो उसको अपनी तरफ खींचेगा, क्योंकि उसको बाउंडिंग बहुत स्ट्रॉन्ग बनानी होती है हार्डनर और उस मटेरियल रेजिन की वजह से। तो अगर Oil paint के ऊपर हम इसको मार देंगे, अब तो देखिए अगर Oil paint आपने कहीं पर कर रखा है तो आप बिल्कुल ये तो आप समझ जाइए उस पर polyurethane या पीयू आप नहीं कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना ये होगा कि आपको वो जो पहले से आपने Oil paint कर रखा है या वाटर बेस कोई पेंट है तो आपको उसको उतारना होगा प्रॉपर पेंट रिमूवर से, यानी कि इतना उतारना होगा कि नीचे से वुड नज़र आ जाए। उसके बाद फिर आप जो बेस जैसे process है उसी process के साथ बेस बना के आप पीयू कर सकते हैं।
कई बार हम पुराना फर्नीचर पेंट कर रहे होते हैं तो उसमें ये प्रॉब्लम आती है कि हमें नहीं पता होता कि नीचे बेस में क्या लगा है। तो उसमें उसको चेक करने के लिए अगर आप उस पर ऐसे ही कोट डाल देंगे तो वो बार बार फूल जाएगा, फट जाएगा। एक जगह हमें काफ़ी।
काफ़ी काफ़ी प्रॉब्लम हुई थी इसी तरह से। हमने ओल्ड फर्नीचर पे हमने अपने process के अकॉर्डिंग पेंट कर दिया, लेकिन वो बार बार फूल जाता था फाइनल कोट पे। उसका रीज़न ये था कि जो नीचे बेस पे मटेरियल लगा था उसको जिसको हम पीयू समझ रहे थे वो पीयू नहीं था, उसमें कुछ मिक्सिंग वगैरह जो भी था, whatever I don't know वो क्या था, मैं किसी की कोई बुराई नहीं करना चाहता हूँ। तो मैं ये कह रहा हूँ अगर आपको कोई ओल्ड फर्नीचर करना है, पुराना फर्नीचर करना है जिस पर आपने काम नहीं किया, तो बेटर है कि आप उसको देख लें क्या मटेरियल है। वो कैसे देखेंगे आप, पहले थिनर का हाथ मार दीजिए अच्छे से, कुछ देर बाद अगर उसमें Oil paint है या कुछ और है तो वो फूल जाएगा। अगर वो फूल रहा है तो आप उसको प्रॉपर से उतार दीजिए, यानी आपको वुड नज़र आ जाए इतना उतारना है। उतारने के बाद फिर आप पीयू के process से उस पर पीयू कर लीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ ज़रूर से आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।